नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, आईसीआर में आईएआरआई में जो टेक्नीशियन की एग्जाम होने वाली है आपकी जनवरी मंथ में, तो उसी के लिए social science की क्लासेज हम ले रहे थे। तो उसमें understanding economic development वाला टॉपिक है हमारा चल रहा था। तो ये पूरा चैप्टर है, उसके अंदर हमारी ये आज की सिक्स नंबर की क्लास रहने वाली है, जिसमें हम Money And Credit, जो मुद्रा और साख वाला टॉपिक दे रखा है social science में, उसको हम डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या इसमें रहने वाला है। तो इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यूज इसमें बनते हैं, बहुत ही छोटा टॉपिक है, बिल्कुल इसमें एकदम सिंपल क्वेश्चन है वो आपके पूछे जा सकते हैं। तो लगभग एक से दो क्वेश्चन से इस टॉपिक से आने के चांसेस है। तो इसमें हम जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको आज हम देखने वाले हैं। तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आज का हमारा इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, विनिमय के सर्वोत्तम माध्यम के रूप में किसका उपयोग किया जा सकता है? Which can be used as the best medium of exchange. मतलब एक्सचेंज या फिर क्या बोला जाता है, विनिमय। तो विनिमय बोला जाता है किसी वस्तु के बदले अगर हम दूसरी वस्तु या फिर मूल्य का क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं। तो इसमें दो आते हैं, एक तो क्रय विनिमय होता है, एक होता है विक्रय विनिमय। तो इसमें हमें ब-, ब-, इस प्रश्न में पूछा गया है कि कौन सा माध्यम है जिसका हम ज्यादातर उपयोग करते हैं विनिमय के रूप में। तो वो किसका करते हैं हम, मनी का या फिर करेंसी या फिर मुद्रा का प्रयोग है वो इसमें सबसे ज्यादा जो विनिमय है उसके लिए हम करते हैं। तो ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? तो भारत में जो करेंसी नोट जो होते हैं वो कौन जारी करता है? तो भारत में करेंसी नोट है वो केवल भारतीय रिजर्व बैंक ही करेंसी नोट है वो जारी कर सकता है। तो ऑप्शन सी, केवल भारतीय रिजर्व बैंक ही करेंसी नोट जारी कर सकता है। Only Reserve Bank of India can issue currency notes. तो ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत में केंद्र सरकार की ओर से करेंसी नोट जारी कर सकता है? तो कौन सा ऐसा बैंक है जो भारत में केंद्र सरकार की जो सिफारिश है उसके अनुसार करेंसी नोट है वो जारी कर सकता है? Which among the following banks issues currency notes on behalf of the central government. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के कहने पर करेंसी नोट है वो कौन सा बैंक जारी कर सकता है? आरबीआई ही करता है, तो आप सभी को पता होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो ही करेंसी नोट है वो जारी कर सकता है। आरबीआई है, इसकी स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को। कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना है वो की गई थी। इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? हेडक्वार्टर है वो मुंबई में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। वर्तमान में इसके जो गवर्नर है वो कौन है? वो है शक्तिकांत दास। तो ये छोटी सी जानकारी आप याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें हमारा फोर्थ नंबर क्वेश्चन, साहूकार आमतौर पर उधारकर्ता से सुरक्षा की मांग करते हैं। सुरक्षा के लिए प्रयुक्त औपचारिक शब्द क्या है, जैसे भूमि, वाहन, पशुधन, भवन आदि। तो मतलब कि कोई भी हम जब किसी लेनदार के यहाँ पर उधार पर ऋण लेके आते हैं तो वो हमसे कुछ सिक्योरिटी मांगता है, तो उस सिक्योरिटी के लिए जो एक शब्द गढ़ा गया है वो शब्द कौन सा है ये हमें बताना है। तो वो शब्द कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा कोलेटरल। जब कोलेटरल जो शब्द है जिसको क्या बोलते हैं हिंदी में, संपार्श्विक, इसको एक जमानती शब्द भी बोला जाता है। तो ये जमानत के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है कि आप कुछ सिक्योरिटी दे के जाए, उसके बदले में हम आपको ऋण है वो देंगे। तो ये शब्द क्या हो जाएगा, कोलेटरल शब्द का प्रयोग है वो किया जाता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है इसमें एक विशिष्ट स्वयं सहायता समूह में आमतौर पर होते हैं, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो होता है तो उसमें यूजुअली कितने जो मेंबर्स होते हैं, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो होता है उसमें यूजुअली 15 से 20 मेंबर ही होते हैं। तो 15 से 20 मेंबर इसके अंदर होते हैं। तो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें केंद्रीय बैंक ऋण की उपलब्धता को बढ़ा सकता है। जो सेंट्रल बैंक है वो अपने ऋण की उपलब्धता को कब बढ़ा सकता है? रेपो रेट बढ़ाने के लिए, रेपो जो रिवर्स रेट है उसको बढ़ाने के लिए, या फिर सरकारी प्रतिभूतियों को खरीदने के लिए, या फिर सरकारी प्रतिभूतियों में बिक्री करने के लिए। तो इसमें जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बाइंग गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। जो सरकारी जो प्रतिभूतियां हैं, सरकारी जो सिक्योरिटीज हैं, कोई भी सरकारी प्रतिभूतियां हैं उनको बैंक है वो दूसरे जो छोटे बैंक होते हैं, निजी बैंक या फिर और भी नीचे बैंक होते हैं, उनकी सहायता से उनको खरीदता है, तो उनके लिए वो अपने जो ऋण की उपलब्धता है उसको बढ़ा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें सेवन नंबर क्वेश्चन हमारा, भारत में सभी टकसाल और एक रुपया कौन प्रसारित करता है? तो भारत में जो आल मिंट एंड जो वन रुपीज के नोट हैं वो कौन सर्कुलेट करता है? वो कौन करता है? वो भारत का जो वित्त मंत्रालय है, कौन करता है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा ये जारी किया जाता है। तो वित्त मंत्रालय के द्वारा इनको जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे इसमें एट नंबर क्वेश्चन, भारत में मिनिमम रिजर्व सिस्टम कब शुरू किया गया था? When was the minimum reserve system started in India? तो रिजर्व मिनिमम रिजर्व सिस्टम जो भारत में बनाया गया है वो कब से शुरू किया गया है? तो इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 1956 से हुई थी। सॉरी इसमें ऑप्शन नहीं है तो ये 1956 हो जाएगा। किसमें हुई थी? 1956 में इसकी शुरुआत है वो की गई थी। तो ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है इसमें वस्तुओं के बदले वस्तुओं के आदान प्रदान की प्रणाली कहलाती है। तो system of exchanging goods for goods is called. तो मतलब कोई भी वस्तु अगर हम किसी को देते हैं तो उसके बदले में हमें कुछ वस्तु ही प्राप्त होती है। तो ये जो सिस्टम एक्सचेंज प्रणाली है वो क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है बार्टर सिस्टम। क्या कहलाती है? बार्टर सिस्टम या फिर वस्तु विनिमय प्रणाली इसको बोला जाता है। तो ऑप्शन सी है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें टेन नंबर क्वेश्चन हमारा, बैंकों और सहकारी समितियों के ऋण कहलाते हैं। तो कोई भी जो बैंक और जो कोऑपरेटिव जो बैंक देते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? मिक्स लोन बोलते हैं, टर्म्स लोन, फॉर्मल या फिर इनफॉर्मल लोन। तो इनको बोला जाता है औपचारिक ऋण। जो सहकारी जो बैंक्स होते हैं और सहकारी जो संस्थाएं होती हैं वो जो ऋण देती हैं वो क्या कहलाती हैं? औपचारिक ऋण कहलाती हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा इलेवन नंबर जो क्वेश्चन है वो कौन सा हो जाएगा? बैंक निम्नलिखित में से किस खाते पर उच्च ब्याज दर प्रदान करते हैं? जो बैंक जो होते हैं वो किस प्रकार के अकाउंट जो होते हैं जिन पर सबसे अधिक इंटरेस्ट है वो हमें देते हैं, तो वो कौन से बैंक खातों में देते हैं? वो देते हैं लंबी अवधि के लिए जो सावधि जो जमा खाते होते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट जो अकाउंट होते हैं फॉर लॉन्ग पीरियड, उनमें सबसे ज्यादा हमें क्या प्राप्त होता है? ब्याज है वो प्राप्त होता है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा इसमें आरबीआई के प्रतीक चिन्ह पर कौन सा जानवर है? जो आरबीआई का जो प्रतीक चिन्ह बनाया गया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो प्रतीक चिन्ह एक साइन बनाया गया है, तो उस पर जो साइन बनाया गया है उस पर किसका चित्र है ये हमें बताना। तो उस पर किसका चित्र है? वो शेर का है। किसका है? टाइगर का इसमें सिंबल है वो बताया गया है, सॉरी लोन नहीं है इसमें, टाइगर बाघ का एक चित्र है वो बनाया गया है और साथ में एक जो पाल्म ट्री जो ताड़ का जो वृक्ष है उसका चित्र है वो अंकित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें थर्टीन नंबर क्वेश्चन हमारा इसमें भारतीय मुद्रा नोट के भाषा पैनल पर कितनी भाषाएं हैं? तो भारतीय मुद्रा नोट जो होता है उसका एक पैनल लगा होता है। इस साइड में आपने एक नोट पे देखा होगा जिसमें ऐसा लिखा होता है मैं धारक को इतने रुपए देने का वचन देता हूं, तो इस प्रकार से कुछ भाषाएं इसमें लिखी होती हैं। तो इसमें टोटल कितनी भाषाएं होती हैं? तो उसमें टोटल फिफ्टीन भाषाओं में ये बातें हैं लिखी होती हैं। तो पंद्रह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैसे अगर नोट पर टोटल लैंग्वेजेस की बात करें तो सेवनटीन लैंग्वेज है वो लिखी होती हैं, हिंदी और इंग्लिश भी इसमें लिखी होती है। अगला क्वेश्चन हमारा इसमें फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, बैंक जमा के बड़े हिस्से का उपयोग में करते हैं। तो बैंकों के पास जो जमा धन होता है, डिपॉजिट्स होते हैं, उनका ज्यादातर उपयोग है वो किस में करते हैं? तो वो किस में करते हैं? वो ऋण का विस्तार के लिए, बुनियादी ढांचे में निवेश, विदेशी बैंकों में जमा या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो वो करते हैं बैंक ऋण का जो विस्तार है, एक्सटेंड लोन्स, उस जमा का प्रयोग वो लोगों में ज्यादा से ज्यादा ऋण है वो देने के लिए उसका उपयोग है वो डिपॉजिट का करते हैं। तो ऋण का विस्तार है वो उसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा इसमें न, जो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अनौपचारिक क्षेत्र के ऋणों के उदाहरण है? तो इनफॉर्मल जो सेक्टर्स के जो लोन है उनके उदाहरण हमें बताना है। तो जो मनी लेनदार्स और ट्रेडर्स जो होते हैं ये क्या होते हैं? ये इनफॉर्मल जो ऋण होते हैं उनकी श्रेणी में आते हैं। तो साहूकार, व्यापारी, लेनदार्स और ट्रेडर्स, तो उपयुक्त कौन सा हो जाएगा? केवल ए और बी, ऑप्शन डी है वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो साहूकार और व्यापारियों के पास जो हम ऋण लेके आते हैं ये अनौपचारिक ऋण के अंतर्गत आता है, इनफॉर्मल सेक्टर्स के लोन के अंतर्गत आता है। वहीं अगर हम बैंकों से और कोऑपरेटिव से अगर लोन लेते हैं तो वो किसके अंतर्गत आता है? तो वो जो लोन आता है हमारा वो फॉर्मल सेक्टर के अंतर्गत आता है, जिसको औपचारिक ऋण के रूप में हम मान सकते हैं।
तो डियर फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा इसमें जो मनी एंड जो क्रेडिट वाला जो पूरा इसमें चैप्टर दे रखा था, उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इस टॉपिक से लगभग सभी क्वेश्चंस है वो हमने डिस्कस कर लिए हैं, और भी क्वेश्चंस बचेंगे तो आगे हम इसके जो मॉक टेस्ट लेंगे उनमें हम इसके क्वेश्चंस है वो डाल देंगे, तो उनसे आप अच्छे से चेक कर सकते हैं। साथ ही अगर आपने इससे पहले जो भी हमारी फाइव क्लासेज हुई हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो अभी जाकर उनको चेक कर सकते हैं। सभी क्लासेस के हमने एमसीक्यूज भी कराए हैं, कुछ क्लासेस की थ्योरी भी हमने डिस्कस की है। अगर आपने वो चेक नहीं किए तो अभी जाकर उनको चेक कर सकते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट है वो हम हमारे चैनल पर प्रोवाइड करा रहे हैं। रेगुलरली क्लास है वो आपके हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।